मित्रों, इस समय हम हैं मथुरा वृंदावन के बीच में एक जगह पड़ती है, ये अड्डा बाबा के सामने, और ये अड्डा चौकी से महज कुछ ही मीटर की दूरी पर है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ संविद गुरुकुलम सीनियर सेकेंडरी स्कूल भी है, उसके ठीक सामने लगभग मैं समझता हूँ सौ मीटर की दूरी पर हम यहाँ खड़े हुए हैं। यहाँ थोड़े से जंगल है, योगी की सरकार है और यहाँ गौशालाओं के लिए योगी जी धन आवंटित कर रहे हैं। गौ चाहते हैं कि गौ की सेवा हो और यहाँ हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि गौशाला वाले क्या करते हैं। गाय जब तक वहाँ है और रहती हैं, दूध देती हैं, उनका पालन पोषण करते हैं, दूध निकालते हैं और उनके हिस्से का जो भी है वो क्या करते हैं ये भगवान जाने। लेकिन जब गाय मर जाती है तो कायदे से उनको धर्म के अनुसार उन उस गाय को हमें जमींदोज करना चाहिए, उन्हें दफनाना चाहिए। लेकिन यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि गायों को ट्रॉली में भर के लाते हैं और यहाँ पटक दिया जाता है खुले में। आइए हम दिखाते हैं आपको। देखिए इतना इतनी बदबू आ रही है यहाँ कि यहाँ से करीब सौ मीटर पर जो स्कूल है वहाँ भी परेशानी होती है, अड्डा बाबा है वहाँ भी परेशानी होती है और लोग यहाँ परेशान रहते हैं इस बदबू के कारण। जब हवा चलती है तो बहुत तेज़ स्मेल आती है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि यहाँ गाय ऐसे खुले में कैसे ये गौशाला गौशाला वाले पटक जाते हैं। जब ये गाय सड़ जाती है और इनकी हड्डियाँ हो जाती है, फिर इन हड्डियों को भर के और यहाँ से बाहर ले जाया जाता है। आइए हम आपको दिखाते हैं यहाँ की दुर्दशा। देखिए किस तरीके से ये हो रहा है। हम बड़ी हिम्मत से यहाँ आए हैं। देखिए, दिखाइए, ये देखिए ये गाय पड़ी हुई। भैया कैमरा वाले दिखाइए जरा, ये देखिए ये और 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 आइए इधर, इधर आइए, इधर यहाँ भी हैं। आओ, हम यहाँ आए हैं और हम सच बता रहे हैं, यहाँ ठहरना भी मुश्किल हो रहा है। और यहाँ गड्ढों में इस तरीके से खुले में कम से कम सैकड़ों गौवंश जो है यहाँ पड़ा हुआ है। देखिए कौन है वो लोग जो इन गायों को यहाँ इस तरीके से छोड़ जाते हैं। और देखिए कितना प्रदूषण, यहाँ रुकना मुश्किल हो रहा है। हम अपने, आप देख रहे हैं मुझे यहाँ रूमाल बांधना पड़ रहा है। और देखिए यहाँ दिखाइए जरा, देखिए देखिए कैमरामैन थोड़ा सा आगे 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 ले जाओ, उधर आगे दिखाओ। देखिए अगर योगी जी इस कृत्य को देख रहे हैं तो देखें और प्रशासन भी ये देखे कि यहाँ खुले में किस तरीके से छोड़ जाते हैं लोग, रात के अंधेरे में आते हैं और करता है कोई तो उसे मारने पर उतारू हो जाते हैं। यहाँ जैसा कि लोगों ने बताया, ये कुत्ते जो हैं इन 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 गोवंशों को नोच नोच के ले जाते हैं। और यहाँ देखिए आप, आठ दस कुत्ते पड़े हुए हैं। ये अभी अभी कोई गाय यहाँ डाल के गया है। ये देखिए क्या हो रहा है, ये आप देख रहे हैं। देखिए और दिखा रहे हैं हम इस जंगल, ओए होए, ये देखिए छोटी सी बच्चिया यहाँ पड़ी हुई है, मरी हुई। देखिए भैया लाइट दिखाओ जरा सा, अंधेरे का समय है। देखिए ये देखिए, ये बच्चिया, इसको जमींदोज करना चाहिए था। और देखिए ये वृंदावन में जो गौशालाएं हैं, वो लोग यहाँ गौशाला के नाम पे जो धन आता है उसका तो उपयोग कर रहे हैं, लेकिन यहाँ देखिए ये हमको तो दिखाने में भी शर्म आ रही है और हिम्मत नहीं हो रही है। यहाँ इतनी बदबू है कि देखते ही बन रहा है। ये देखिए, ये देखिए गाय पड़ी हुई है। ये देखिए किस तरीके से यहाँ जानवर जो हैं वो इन गौवंश को ले जाते हैं और अगर कोई विरोध करता है तो उसे मारने पर उतारू हो जाते हैं। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, ये देखिए ये गौवंश यहाँ खुले में कि रात के अंधेरे में। भैया एक मिनट, आप आप यहीं रहते हैं क्या? हाँ, आ, आप बताएं जरा यहाँ कौन लोग हैं जो ये डाल जाते हैं, बताएं। अच्छा अच्छा बाबा आप बताएं यहाँ कौन लोग हैं जो ये गायों को यहाँ छोड़ जाते हैं?
ये गौशाला वाले ही हैं, गौशाला वाले डलवाते हैं साहब, रात में आते हैं।
रात रात में आते हैं तो आप लोग मना नहीं करते उनको?
हमें हमें मालूम ही नहीं पड़ती रात में जाने कब डाल जाते हैं।
अच्छा।
हम लोग को बहुत बार हमने मना भी किया है रोक के उन्हें, तो हमें हद का उल्टा दबा देते हैं कि तुमको क्या पड़ी है, तुम कौन होते हो कहने वाले।
हाँ। हाँ। तुम कौन होते हो कहने वाले, ये आपसे कह दिया जाता है।
बस। हाँ जी।
देखिए भैया आप बताएं जरा, आपने देखा है यहाँ पर लोग?
हाँ डाल के जाते हैं यहाँ पर बहुत सारी गायें, उनसे बोलते हैं तो बोलते हैं कि भग जाओ, आपको क्या है, बार मार पड़ेगी जी और वो। तो इस चक्कर में।
देखिए ये ये हम हैं और इस जगह को बोलते हैं कुछ जंगलात से हैं यहाँ, अड्डा चौकी से थोड़ा सा आगे है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यहाँ हिंदू समाज की जो है वो ऋतंभरा जी का यहाँ एक बहुत बड़ा आश्रम है वास्तल ग्राम नाम से, और उसके ठीक सामने और आसपास बहुत सारी बहुत सारी गौशालाएं भी यहाँ हैं। और उन गौशालाओं में जब गौवंश खत्म हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, तो उसे यहाँ खुले में पटक दिया जाता है। इससे हमारी भावनाएं कितनी आहत होती है, हमारी ही नहीं और लोगों की भी जो यहाँ खड़े हुए हैं वो कहते हैं हमको बड़ा खराब लगता है, क्योंकि हम अल्पसंख्यक समुदाय से हैं इसलिए हम बहुत ज़्यादा विरोध नहीं कर पाते हैं।
गाय को माँ कहते हैं,
गाय को माँ भी कहते हैं और उस माँ को बताइए बाबा
कितना कितना अनादर हो रहा है माँ का, देखो।
हाँ।
वैसे माँ बताते हैं कि साहब हमारी गौवंश माँ है, और माँ का अनादर कितना हो रहा है यहाँ देखिए किस तरीके से हथका पटका जा रहा है उनको।
हाँ। हम अपनी अपनी जी
है कुत्ते बिल्ली खा रहे हैं।
हैं?
कुत्ते बिल्ली?
कुत्ते बिल्ली खा रहे हैं यहाँ पर, गीदड़े खा रहे हैं, देखो क्या हालत हो रही है यहाँ।
ओहो, देखिए कितना गलत कृत्य हो रहा है कि गायों को यहाँ खुले में छोड़ जाते हैं। मेरा निवेदन है उन लोगों से कि इन गायों को जमींदोज करें, जब दफन करें। एक तरफ तो हम गाय को माता कहते हैं और दुनिया भर के गौ सेवक और गौ रक्षा दल यहाँ बने हुए हैं और वो प्रयास करते हैं रोकने का। मेरा उनसे भी निवेदन है गौ रक्षकों से कि वो यहाँ आएँ और एक बार इस जगह को देखें कि गौ माता के साथ ये किस तरीके का अत्याचार हो रहा है। वृंदावन से Nyay TV के लिए योगेश शर्मा की स्पेशल रिपोर्ट।